Hi friends, welcome to my channel. आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ एग सैंडविच की रेसिपी। ये देखने में जितने यम्मी लग रहे हैं ना, इन्हें बनाना उतना ही इजी है। मिनटों में बनके रेडी हो जाएँगे और ये सैंडविच ना बच्चे भी अपने आप बना के खा लेंगे, इतने इजी सैंडविच हैं। देखने में बहुत यम्मी है, खाने में बहुत ही टेस्टी है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ब्रेकफास्ट के लिए ये बेस्ट रेसिपी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हमें चाहिए उबले हुए अंडे। तो यहाँ पे मैंने ये चार उबले हुए अंडे लिए हैं। इनको आपको अच्छे से ठंडा कर लेना है और इनको कद्दूकस कर लेना है। तो इस तरीके से बहुत ही इजीली ये कद्दूकस हो जाते हैं। आप चाहें तो हाथों से भी इसे मैश कर सकते हैं, लेकिन उतना अच्छे से ये मैश नहीं होगा, इसलिए आप इन्हें कद्दूकस ही करें। बस आपको ध्यान रखना है अंडे अच्छे से ठंडे हो जाने चाहिए, उसके बाद ही आपको इन्हें कद्दूकस करना है। तो इतने एग में तीन से चार लोगों के लिए ये सैंडविच बन के रेडी हो जाएँगे। तो यहाँ पे हम सारे अंडों को इसी तरीके से कद्दूकस कर लेंगे और इन्हें अच्छे से ग्रेट करने के बाद अब इसमें हम मिलाएँगे बारीक कटी हुई प्याज। तो यहाँ पे मैंने एक प्याज ली थी जिसको बिल्कुल बारीक कट कर लिया है। दो से तीन इसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च और साथ ही में डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप चाहें तो इसमें बारीक कटी हुई शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, बारीक कटी हुई गाजर भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और साथ ही में इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। तो इसमें हमें बहुत ज़्यादा मसाले ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। काली मिर्च का पाउडर आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा भी आपको इसका टेस्ट पसंद है। बस अब इसमें हम डाल देंगे मेयोनीज़ दो से तीन बड़े चम्मच। आप चाहें तो इसमें एक से दो चम्मच बटर भी मेल्ट करके डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने बटर का यूज़ नहीं किया है। बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बार चेक कर लें, इसमें नमक आपको अगर कम लगता है तो आप इसमें और नमक ऐड कर सकते हैं। वैसे मेयोनीज़ में भी नमक होता है, इसलिए नमक आप इसमें हिसाब से डालें। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये देखिए यहाँ पे ये जो स्टफिंग है ये हमारी बन के रेडी है। तो एक से डेढ़ मिनट ही लगा बस इनको बनाने में। बस आपके पास उबले हुए अंडे होने चाहिए, बस दो मिनट में ये सैंडविच बन के रेडी हो जाएगा। अब यहाँ पे हमें चाहिए ब्रेड, तो यहाँ पे मैंने वाइट ब्रेड ली है, आप इसकी जगह पे ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। अब ये जो साइड्स हैं इनको हम कट कर देंगे और ये जो साइड्स हैं ना इनको आप फेंकें ना, इन्हें आप मिक्सी में डाल के अच्छे से पीस लीजिए और हमारे ये ब्रेड क्रम्स बन के रेडी हो जाएँगे। ब्रेड क्रम्स बहुत से स्नैक्स में काम आते हैं। तो इसी तरीके से बाकी सारी ब्रेड्स हम कट करके रेडी कर लेंगे। अब हम लेंगे ब्रेड और इसके ऊपर लगाएँगे टमाटो केचप। तो दोनों ब्रेड के ऊपर यहाँ पे मैं टमाटो केचप लगा रही हूँ। आप चाहें तो एक साइड पे टमाटो केचप लगा सकते हैं, एक साइड पे मेयोनीज़ लगा सकते हैं, या आपको थोड़ा सा चटपटा फ्लेवर चाहिए तो आप इसकी जगह पे हरी धनिया की चटनी भी इसमें लगा सकते हैं। तो बहुत ही हल्का सा हम इसके ऊपर ये टमाटो केचप लगाएंगे, हल्की सी लेयर लगा देंगे दोनों ब्रेड के ऊपर।
तो ये लीजिए, दोनों ब्रेड के ऊपर टमाटो केचप को लगा दिया है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने स्टफिंग बनाई है उसको हम एक ब्रेड के ऊपर रखेंगे। तो अच्छे से रखेंगे स्टफिंग को और हल्के हाथों से दबाते भी जाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से स्टफिंग को इसके ऊपर अच्छे से रखने के बाद अब दूसरी ब्रेड लेंगे और उसके ऊपर इस तरीके से पलट देंगे। और ये लीजिए, ये हमारे बहुत ही यम्मी egg sandwich बन के रेडी है। देखने में आपको इजी ज़रूर लग रहा होगा, लेकिन खाने में ये बहुत ही टेस्टी है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आपको इन्हें सेकने की भी ज़रूरत नहीं है, बिना सेके ही ये बहुत टेस्टी लगते हैं। तो इसलिए मैंने बोला बच्चे भी इन्हें ईजीली घर पे बना सकते हैं। बच्चों को गैस जलाने की ज़रूरत नहीं है, मतलब गैस के पास जाने की ज़रूरत ही नहीं है। और ये लीजिए, यहाँ पे ये बहुत ही यम्मी हमारे egg sandwich बन के रेडी है। तो आप इन्हें बच्चों के टिफ़िन में पैक करके रख सकते हैं, सुबह ब्रेकफास्ट के लिए बना सकते हैं या इवनिंग स्नैक्स के लिए बना सकते हैं। या जब भी आपको हल्की फुल्की भूख लगे या बच्चों को हल्की फुल्की भूख लगे तो आप फटाफट उन्हें बना के दे सकते हैं। टेस्टी के साथ साथ ये हेल्दी भी हैं। तो आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को जल्दी से कर दीजिए सब्सक्राइब। हम जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।